इस वेडियो में मैं आपको बताऊंगा आप किस तरह Windows 10 Laptop में Start Menu में से Windows Defender को किस तरह हटा सकते हैं अभी मैं Start Menu पर क्लिक करूँगा तो आप यहाँ पर देख सकते हैं Windows Defender दिखा रहा है मुझे यहाँ से इसे हटा रहा है तो किस तरह Start Menu में से Windows Defender को Unpin किया जाता है मैं आपको बताऊंगा आपको सबसे पहले Start Menu पर क्लिक करना पड़ेंगा मैं Start Menu पर क्लिक करता हूँ फिर यहाँ पर आपको Windows Defender पर आकर Right Click करना है माउस से और Pin to Start पर क्लिक कर लेना है आप देख सकते हैं यहाँ से Windows Defender का आइकन चला गया है इस तरह आप Start Menu में से Windows Defender को Unpin कर सकते हैं